आप सभी को दिली वाली आंटिकर नमस्कार आज हम गोवी के पराठे बनाने जा रहे हैं आई ये गोवी के पराठों में देखते हैं क्या-क्या समान यूद होता है भोवी नहीं लिए दो हरिमिते लिये वैसे हमने 200 ल Bennett लिये लेकिन मोठी दंटर काचने के बाद फॉने बाद 600 ल्हाए ग़ए हमने पॉने के बाद इसको कपले पुछलेय को निल्ट काम धे रहे हमने 6 चोटीए कटोरी हरा दोहनिया खट गया एक कठोरी, आठा, एक छोथाि चम्मज, एक छोथाी चम्मज, 升 झाल मीरेश, एक छोथाी चम्मज, सूखा, धन्याउ, एक छोथाई चम्मज, अम्जूर पाउडr, और तीन चम्मज टेल लिया है, और अधीन चम्मज, नमक, ऊब हम गोवी कॉटकर दंग कंच यह रहा हम रहरा हम डीन कंच दहीं से हम कहते हैं एते हमें ऽी ऐसी रहना है जी शे नीको काट लिए जी बग से किन देह नीकाट प्रष्य प्राट एक आते हम्ली करते है यह ने लो यह लिया, तर उऑना चैम नमक दालेता है पमें और जाल जालते हैं यदि आप नमक नहीं डालते हैं तो आप नमक नहीं डालते हैं तो इसलिए हमने नमक डाल लिया है आठे कामने जो बना लिया पिए हम निटे चोड़ देते हां select में मासाले एड कर देते हैं यह हरी मिर्से ज़िए द्धनिया पाउडर यह जवाएन चूर पाउलर रडमीरस, अरद्डनीयाँ, हमने इसके निदर नमग केंड़ने हैं, करािये हैं, नमग बनाइढेँटे करा हैं, यभी थोड़ेता मिस्रण में हमें आड़ करेंगे, अब हम इसको मिश कर लेते हैं नमक हम इसलिए नहीं मिलाते हैं, कि वो पानी छोड़ देता है, हम थोड़े थोड़े मिश्रन में उसी ताम मिलाएंगे जब बनाईगे मेरियम गैस पर हमने तवा रख दिया है, अब हम बनाना सुरू करते हैं अब हम इसको आटेमेल पेट के बेलना सुरू करते हैं यह फिर दुबार हम आटेमेल पेट लेते हैं, थोड़ा सा हम बड़ा बोलेंगे यह थोड़ा सा पराथा मोटा ही रखें जिससे हमारा पराथा फटेना और पराथा यह मोटा ही अच्छा लगता है अब हम इसमें एक पराथे के मिशरन में हम थोड़ा सा नमक दालेंगे बस थोड़ा ही डालें ज्यादे डालेंगे तो फिर तेज हो जाएगा अपने स्वाथ के अनुसार भी आप डाल सकते हैं नमक इसे हम ऐसे मिक्स करके सारे में एक साथ ना मिलाएंगे तो पानी छोड़ देगा इसलिए एक पराथे के मिशरन में नमक मिलारके हम भर देते हैं इसको हम ऐसे इसके अंदर डाल देते हैं यह हमने डाल दिया है और आप इसको इस तरह से उठाएंगे और ऐसे उठा उठा के इसको अंदर कवर कर जगे इस तरह से हमने ऊपर से अच्छी तरह से आप पैक करें जिस साइए निखले ना हमारा मिश्रण और इस तरह से आप फिर हम इसको आटे मेले पेट लेते हैं और ऐसे करके आप उंग्लियों से बड़ा भी हो जाएगा हमारा प्राथा और हमारी जो गोवी का मिश्रण है वो चारे प्राथे में पूरी तरह से फैल जाएगा और फिर आटे मेले पेटके हम इसको हलके हाथ से बेलें यदि आप कहड़े हाथ से बेलेंगे तो फट अब इसको ऐसे उठा गए अराम से तवे पे डाल देते हैं हमारा ताव भी गरम हाथ हमारा प्राथा सुक चुका है इसको हम फरलर देते हैं Quran चारात पर किनारों पर तो डलर देते हैं थोड़ा सा तेल हम उपर लगा देते हैं, दूसी तरफ से भी पलड़ देते हैं, और थोड़ा सा तेल इधर भी हम लगा देते हैं, तो दबा दबा के आप करारा इसको कर लें, गया दीमी करके इसको इस तरह से दबा दबा के अच्छी तरह से करारा शीक लें, और ये खाने में बहुत स्वाधिस्त होता है, पलट-पलट के इसको ऐसे करके शीक लें, आप मुझे कमेंड में जरूर बताना कि आपको कैसा लगा, आप चाहें तो तेल की जगे आप घीका भी उज़ कर सकते हैं, आप जिसमें चाहें उसमें बनाएं, अब हमारा प्राथा तैयार है, अब हम अपनी गैस बंद कर देते हैं, हमारे गोवी के मसालेदार प्राथे खाने के लिए तैयार हैं, यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सेर करना, मेरे चैनल को जोईन करना, अगली बार मिलते हैं, किसी नई चीज के साथ धन्यवाद.